नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे helicobacter pylori, helicobacter pylori disease, helicobacter pylori treatment, helicobacter pylori symptoms के बारे में और कौन सी डिजीज helicobacter pylori कॉज करता है, जो peptic ulcer. So peptic ulcer basically कैसे होता है ड्यू टू helicobacter pylori और उसका ट्रीटमेंट क्या होगा, सारे वीडियो इस वीडियो में जवाब आपको मिलेगा। तो पहली बात तो helicobacter pylori क्या है। helicobacter pylori एक बैक्टीरिया जिसको ग्राम नेगेटिव, एक type of gram negative bacteria है जो माइक्रो एरोफिलिक, इसका मतलब ये होता है कि इस बैक्टीरिया को जीने के लिए बहुत कम ऑक्सीजन चाहिए होता है। तो इसी के कारण ये बैक्टीरिया पर्टिकुलरली खुद को ऐसे मॉडिफाई किया है कि ये हमारे स्टोमक में खुद को प्लांट करता है, उसमें सर्वाइव भी करता है। और except for helicobacter pylori others को ये बैक्टीरिया हो नहीं और है नहीं जो हमारे स्टोमक में खुद को कॉलोनाइज कर सकता है। इसका कारण होता है स्टोमक एसिड। देखो ये है हमारे शरीर की डाइजेस्टिव सिस्टम स्कीमेटिक, एक ड्राइंग, एक एक मॉडल। इसमें यहाँ से माउथ से खाना खाना है, उसके बाद ये खाना सीधे स्टोमक में जाता है, राइट। तो ये एसोफेगस से होते हुए स्टोमक, ये स्टोमक में जाने के बाद यहाँ पर डाइजेशन स्टार्ट होता है, प्रोटीन की डाइजेशन ज़्यादातर यहाँ पे स्टार्ट होगा और स्टोमक में प्रोटीन डाइजेशन स्टार्ट होता है। यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण चीज स्टोमक का ये होता है कि स्टोमक एसिड, स्टोमक का जो सेल्स है अंदर का वो एसिड रिलीज करता है और इसी के कारण स्टोमक के अंदर एसिडिटी होता है बहुत ज़्यादा। और ये जो एसिड स्टोमक में नॉर्मली रहता है, ये एसिड क्या करता है, प्रोटीन जो जो एंजाइम्स है जो प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, उस एंजाइम्स को हेल्प करता है प्रोटीन डाइजेस्ट करने में। इसी के कारण एसिड्स चाहिए होता है और स्टोमक बहुत एसिडिक है। अभी बात ये होता है कि इतना एसिड है कि मान लो कि वो एसिड में अगर आप ऐसे उंगली ऐसे डाल के रखोगे तो आपकी उंगली जल जाएगा, इतना एसिड है आपके खुद के स्टोमक में, फिर भी वो हार्म नहीं करता हमको। क्यों नहीं करता? क्योंकि ये देखो, ये स्टोमक की और एक मॉडल है थ्री डी, इसको मैं खोल के आपको दिखाता हूँ, ठीक है। स्टोमक के अंदर देखो ये ये जो क्रिस्प, ये फोल्ड आपको दिखाई दे रहा है, मतलब इसका मतलब ये होता है कि स्टोमक के अंदर फोल्ड तब होता है जब स्टोमक एम्प्टी है, ब्लैंक है। जब खाना आ जाता है तो स्टोमक एक्सपैंड कर जाता है तो फोल्ड्स गायब हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो सेल्स है, ये सेल्स खास बनाया हुआ सेल्स है, इसमें एक कोटिंग रहता है, एक ऐसा कोटिंग जिससे कि ये सेल्स कभी खुद की रिलीज की हुआ एसिड से खुद डैमेज नहीं होता। ये स्पेशल बना हुआ एक स्ट्रक्चर है। ये एसिड कहीं और ले जाओ बॉडी के तो वो सेल डैमेज हो जाएगा, मगर स्टोमक के अंदर का जो सेल वो डैमेज नहीं होता है। इतना इंपॉर्टेंट एक स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब ये जो तो बात करो कि इतना एसिड जब जहां पर होता है उसमें बैक्टीरिया कैसे सर्वाइव करेगा? कोई भी बैक्टीरिया अगर मर जाएगा तो इसी कारण अगर हम कुछ खाना खाते हैं, उस खाने के अंदर कोई मतलब खाना मान लो कि खाना खाने के अंदर कुछ एजेंट है, बैक्टीरिया है, खाना नष्ट मतलब हम कोई ऐसे पुराने खाने खाए उसमें ऑलरेडी इनोकुलेशन हो चुका है, वो खाना अच्छा नहीं है, फिर भी हमें शरीर में दिक्कतें कम आ सकता है क्योंकि स्टोमक में जब वो खाना जाएगा तो स्टोमक एसिड वो बैक्टीरिया को मार देता है मोस्ट ऑफ द टाइम। फिर भी कुछ बैक्टीरिया अगर सर्वाइव कर जाए तो वो जाके इंटेस्टाइन में जाके डायरिया वगैरह एब्डोमिनल डिस्ट्रेस कॉज करता है, राइट। तो बॉडी में एक डिफॉल्ट एक प्रोसेस है स्टोमक एसिड जो उसमें काम करता है। अभी प्रॉब्लम क्या हो गया, तो normally most of the bacteria जो है एसिड में मर जाएगा, मगर ये जो helicobacter pylori है ये और कहीं पे जाके नहीं बैठता, ये स्टोमक में ही खुद को इम्प्लांट करता है, स्टोमक के अंदर के सेल्स में ही इसको खुद को इम्प्लांट करता है और वहां पर ये कॉलोनाइज करता है खुद को। और क्या करता है, ये जो सेल्स हैं, इस सेल्स का जो ये लाइनिंग है, जिसको जिस लाइनिंग से खुद को ये एसिड से प्रोटेक्ट करता है, वो लाइनिंग को बर्बाद कर देता है। लाइनिंग को जब वो डिस्ट्रॉय कर देगा तब क्या हो जाएगा, सेल्स खुद ही के एसिड से इरिटेट हो जाएगा और उससे सेल को डैमेज होगा। और अगर स्टमक में ऐसे डैमेज हो रहा है तो स्टमक के उस एरिया में ऐसे स्वेलिंग हो जाएगा, जिसके वजह से आप खाना खाओगे तो खाना डाइजेस्ट ठीक से नहीं होगा, पहली बात तो। सेकेंड थिंग है, खाना भूख कम लगेगा आपको। और जब भी आप स्टमक एम्प्टी रखोगे, जब भी एसिड ज़्यादा से ज़्यादा, एम्प्टी स्टमक में एसिड ज़्यादा रहेगा, जब भी खाना आता है तो खाने के ऊपर एसिड काम करेगा, तो एसिड कम, एसिड का इफेक्ट वो सेल में कम होगा। तो जब भी एम्प्टी होगा स्टमक, ब्लैंक होगा स्टमक, आपका पेन जो है बढ़ जाएगा, क्योंकि एसिड जाके वहां पर जो इन्फेक्शन, वहां पर जो इन्फ्लेमेशन है, इन्फेक्शन है, उस जगह पे काम करेगा, तो बहुत जलन होगा। तो यही होता है पेप्टिक अल्सर, जिसको हम gastritis भी बोलते हैं। gastritis दोनों प्रकार का है, एक्यूट gastritis जो अभी अभी ऑनसेट हुआ है, और क्रॉनिक जो बहुत दिन से धीरे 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 करके हो रहा है। तो जनरली helicobacter pylori मेडिएटेड जो gastritis है क्रॉनिक gastritis बन सकता है अगर आप उसको ठीक टाइम में ट्रीटमेंट ना करें तो। अभी बात देखो, अगर ज़्यादा एसिड यहाँ पे तैयार हो गया तो कभी कभार क्या होता है, हम अगर खाने के बाद ऐसे भाग लिए और एक्सरसाइज किए तो क्या होता है, एसिड रिफ्लक्स होता है। एसिड रिफ्लक्स मतलब एसिड बैक आ जाता है। तो देखो यहाँ पर फिर से हम दिखाता हूँ आपको, यहाँ से एसिड है और यहाँ पे ना वाल्व रहता है, वाल्व ये क्लोज करके रखता है ताकि एसिड ऊपर ना आए। मतलब आप मानो कि आप ऐसे सो रहे हो तो आपके तो बॉडी ऐसा हो गया तो एसिड तो ऐसे ऊपर आ जाएगा ना, मुंह में आ सकता है, नहीं आता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वाल्व है, जैसे कि दरवाजे, ऐसे दरवाजे की तरह बंद रहता है, राइट। मगर कभी कभी ये वाल्व रिलेटेड कुछ डिफिकल्टीज के वजह से ये एसिड ऊपर आ जाता है, तभी एसिडिटी होता है, यहाँ पर जलन होता है ऊपर और हमें फील होता है, उसके वजह से खांसी होता है, उसके वजह से ऐसा लगता है कि acidity, that is called acidity. तब हमें एंटासिड्स लेना पड़ता है जो जाके ये इसोफेगस की जो दीवार है जहाँ पर एसिड की वजह से इरिटेशन हो रहा है उसको कम करे, और सिर्फ वही नहीं स्टोमक की भी एसिड को न्यूट्रलाइज करे, कम करे, एसिड न्यूट्रलाइजिंग फैक्टर्स वो लेना पड़ता है एज एन एंटासिड, ठीक है। तो जैसे कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया हो गया वगैरह, तो ये सब चीज़ें, सुक्रालफेट सोल्यूशन हो गया, ये सारी चीज़ें आता है। तो ये होता है details about helicobacter pylori. और माइक्रो एरोफिलिक मतलब देखो ये स्टोमक तो अंदर है ना, स्टोमक में तो उतना एयर जाता नहीं है, तो ये बैक्टीरिया है ना बहुत कम एयर में भी जी सकता है। That's why it's called micro, मतलब कम, एयरोफिलिक, एयर मतलब फिलिक मतलब जिसे चाहिए होता है, तो एयरोफिलिक कम एयर चाहिए सर्वाइव करने के लिए, तो वहां पर कॉलोनाइज करता है। और कैसे कॉलोनाइज करता है, वो खुद कुछ ऐसा फैक्टर्स रिलीज करता है ना जो एसिड को न्यूट्रलाइज कर पाए, तो एसिड को न्यूट्रलाइज करके खुद वहां पर जी सकता है। और इसमें एक कोटिंग रहता है जिससे वो खुद को बचा सकता है एसिड से। तो ये सारी चीजें helicobacter pylori मेडिएटेड infection है। तो चलिए अब बात करते हैं कि helicobacter mediated, so helicobacter pylori, जिसको पहले कैम्पाइलोबैक्टर पिलोरी बोला जाता है, अभी helicobacter pylori बोला जाता है। helicobacter pylori symptoms क्या है, मतलब helicobacter pylori जो डिजीज कॉज करते हैं उसको हम gastritis बोलते हैं, एक्यूट या फिर क्रॉनिक, जिससे जिससे जो डिजीज कॉज होता है उसको हम ये भी बोलते हैं कि gastric ulcer. तो अल्सर मतलब वहां पर एक आ, ऐसे घा जैसे हो जाना, gastric ulcer. तो gastric ulcer का symptoms, सिम्टम ये है कि आपको इंडाइजेशन होगा, आपको स्टोमक में पेन होगा, इस जगह पर पेन होने लगेगा, यही जगह है ना, यहाँ से खुद को। तो अभी बात यह होता है कि यहाँ पर आपको एक जलन सा फील होगा, आप कुछ खाओगे तो थोड़ा रिलीफ मिलेगा। जब भी एम्प्टी स्टोमक रहेगा तो जलन जो है बढ़ जाएगा, क्योंकि एसिडिटी, एसिड एम्प्टी स्टोमक में ज़्यादा होता है तो जलन जो है आपका बढ़ जाएगा। उसके साथ साथ आपको एक एसिडिटी और एक रिफ्लक्स का फीलिंग हर वक्त रहेगा, राइट। और रिफ्लक्स मतलब ये गले में भी जलन रहेगा आपको। तो ये सब कम करने के लिए medical treatment चाहिए होगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि helicobacter pylori डायग्नोसिस कैसे किया जाएगा। helicobacter pylori आपके अंदर है या नहीं, उसके डायग्नोसिस के लिए आपको बेसिकली टेस्ट करना पड़ता है। तो बेसिकली यहाँ पर दो टेस्ट, पहले तो बेसिक वन टेस्ट से ही पता चल जाएगा, that is endoscopy, okay. और एंडोस्कोपी मतलब एक एंडोस्कोप, ऐसे एक पाइप, उसके मुंह में एक कैमरा लगा हुआ है, वो मुंह से अंदर एकदम स्टोमक तक लिया जाएगा और देखा जाएगा कि स्टोमक में ऐसा कोई infection है या नहीं। स्टोमक में ऐसा कोई लेशन, स्वेलिंग, infection है तो वहाँ से सैंपल कलेक्ट किया जाएगा, उस सैंपल को कल्चर किया जाएगा, उससे पता चल जाएगा कि उस जो जो infection है वो helicobacter pylori से हुआ या नहीं। helicobacter pylori पॉजिटिव आता है तो मतलब आपको helicobacter pylori mediated ulcer है, और अगर नहीं है, कोई दूसरे कारण में आपको एसिडिटी वगैरह हो रहा है, कोई ट्यूमर वगैरह है, कैंसर वगैरह है, तो उसको भी पता चल जाएगा उसी बायोप्सी से, उसी टिश्यू को लेकर कल्चर करने से। तो इस एक टेस्ट से, एंडोस्कोपी से ये सारी चीज़ की पता चल जाएगा आपको, मेडिसिनल ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाएगा। मगर helicobacter pylori है या नहीं, इसको पर्टिकुलरली जानने के लिए हमें तीन तरीके का टेस्ट हम कर सकते हैं। एक तो ब्रीथ टेस्ट कर सकते हैं, दूसरा ब्लड टेस्ट कर सकते हैं, तीसरा स्टूल टेस्ट कर सकते हैं। कोई वन या दो टेस्ट से ये पता चल जाएगा। तो ब्रीथ में यूरिया टेस्ट होता है, यूरिया ब्रीथ टेस्ट से पता चल जाएगा, क्योंकि अगर helicobacter pylori है तो यूरिया प्रोड्यूस करता है, वहां पर ब्रीथ में आपके यूरिया आ जाएगा, तो उसको टेस्ट करके हम पता कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है ब्लड टेस्ट।
ब्लड टेस्ट से भी पता चल सकता है कि ब्लड में एंटीबॉडी होगा अगेंस्ट helicobacter pylori, उससे आपको पता चल जाएगा। और थर्ड होता है स्टूल टेस्ट। स्टूल में भी कल्चर कर सकते हैं, स्टूल का कल्चर करके करके भी हमें पता चल जाएगा कि इसमें helicobacter pylori है या नहीं, या फिर स्टूल लेकर उसमें से जो डीएनए एक्सट्रैक्ट करके पीसीआर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन करके भी हमें पता चल सकता है कि इसमें helicobacter pylori मौजूद है या नहीं। पर्टिकुलरली helicobacter pylori है या फिर कोई और टेस्ट है उससे भी पता चल सकता है। तो ये तीनों टेस्ट करके हमें पता चल सकता है। मगर हर एक टेस्ट से भी बेहतर बढ़कर है अभी एंडोस्कोपी, जिसे पर्टिकुलरली पता चलता है कि कहाँ पर है, कितने लेशंस है, कितने ulcers हैं, कहाँ पर ulcers हैं, उसको कैसे ट्रीट करना है, सारी चीज़ें। और अगर चाहिए होगा तो ऑन स्पॉट वहाँ पर भी मेडिसिन दे के कुछ हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। चाहिए होगा अगर कोई ट्यूमर है, मास है, तो वहाँ से टिश्यू लेकर भी हम बायोप्सी भी कर सकते हैं, जो कि बाकी टेस्ट में पॉसिबल नहीं हो। तो चलिए अब बात करते हैं helicobacter pylori treatment, जो कि पेप्टिक अल्सर की ट्रीटमेंट। और अगर peptic ulcer helicobacter pylori mediated ना हो, मान लो कि आप किसी कारण अंदर एसिड ज़्यादा फॉर्म कर रहा है, तो हम जो है एसिड इनहिबिटर्स है, बीटा ब्लॉकर्स है, एसिड प्रोडक्शन ब्लॉकर्स हैं। तो एसिड प्रोडक्शन ब्लॉकर्स जो होते हैं वो एसिड प्रोडक्शन ब्लॉकर्स पर्टिकुलरली मान लो कि एसोमेप्राजोल हो गया, ओमेप्राजोल हो गया, अलग अलग टाइप का ये जो एंटासिड्स रहता है वो एसिड प्रोडक्शन को डिक्रीज करते हैं और जो पेरिस्टालसिस है उसको बढ़ा देते हैं, ताकि जो खाना हम खाएं वो नीचे की इसलिए में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम में फास्ट पहुंचा जाए, ताकि डाइजेशन ठीक हो। और पेरिस्टालसिस मतलब ये जो मूवमेंट है ना, पेरिस्टालसिस क्या होता है, ये जो खाना खाते हैं हम, ये एसोफेगस से लेकर एकदम नीचे स्टोमक, स्टोमक से होते हुए स्मॉल इंटेस्टाइन से होते हुए बाहर आ जाना, ये टोटल प्रोसेस, ये ऐसे मसल्स रहते हैं, मसल्स ऐसे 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 करते करते खाने को निचले हिस्से तक, ऊपर से लेकर निचले हिस्से तक डाइजेस्टिव सिस्टम में पहुंचाता है, इसको पेरिस्टालसिस बोलते हैं। एक सीक्वेंशियल मस्कुलर मूवमेंट, ये पेरिस्टालसिस को इनिशिएट किया जाता है ताकि खाना धीरे धीरे मतलब डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के एंड तक पहुंच पाए, राइट। और उसके साथ साथ बाकी के चीज़ें। मगर यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर एंटासिड्स लेना ही है, क्योंकि एसिड अगर ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा तो दिक्कत ज़्यादा। तो पहली बात तो एंटासिड के मेडिसिनल ट्रीटमेंट है, एंटासिड आपको लेना है। दूसरी बात यह है कि आपको एक ऐसा सोल्यूशन लेना होता है जिससे कि एक कोटिंग बन जाए इसोफेगस में, ताकि जब भी एसिड प्रोड्यूस भी करे तो इसोफेगस के दीवार में कुछ डैमेज ना कर पाए। तो जैसे कि सुक्रालफेट सोल्यूशन से ये बन सकता है, तो ये चीज़। और तीसरी चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट, अगर ये infection के जरिए में होता है, infection के लिए हो रहा है, helicobacter pylori की वजह से हो रहा है, तो हेलिकोबैक्टर को मारने के लिए एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट, और ये एंटीबायोटिक के एकदम मेडिएटेड, एकदम हंड्रेड परसेंट क्यूरेबल सात दिन दस दिन का ट्रीटमेंट प्रोसेस अवेलेबल है। एंटीबायोटिक का कोर्स एकदम मेंटेन कोर्स वो आप ले सकते हो, या फिर कभी कभी डॉक्टर्स कॉम्बिनेशन एंटीबायोटिक्स दो या तीन एंटीबायोटिक का एक साथ का कोर्स दिया जाता है सात दिन या से दस दिन का, उससे भी आप इसको क्लियर क्योर कर सकते हो। टोटल क्योर होने में चौदह दिन तक लग सकता है, मतलब वन वीक टू टू वीक लगता है टोटल क्योर होने में। और जब तक ये क्योर नहीं हो रहा है तो आपको एक रिस्ट्रिक्शन में रहना है। सेल्फ केयर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको ऐसा खाना नहीं खाना है जिससे आपकी स्टमक इरिटेट हो। आपको साइट्रिक साइट्रस कोई फ्रूट नहीं खाना है, आपको स्पाइसी फूड नहीं खाना है, आप खा नहीं पाओगे। अगर आपको अल्सर हुआ है तो आप स्पाइसी फूड ऐसे भी नहीं खा पाओगे कि जब भी वो स्पाइसी जाएगा तो बहुत पेन करे, बहुत दर्द करेगा, तो आपको नहीं खाना है। तो ब्लंट फूड लेना है, दही लेना है और ऐसे मिल्क लेना है, ठंड ठंड मिल्क, दूध बहुत अच्छा काम करता है, तो वो लेना होता है आपको। ड्रिंक कोल्ड जो ठंड चीज़ है वो लेना है, हॉट चीज़ नहीं लेना है। जो भी चीज़ आप खाओ उसको ठंड करके खाना है, दो हफ्ते के लिए, तीन हफ्ते के लिए बस। उसके बाद जब ये ठीक हो जाएगा फिर you can go back to normal, but एक दो महीने तक आफ्टर रिकवरी आपको ध्यान रखना है, स्पाइसी फूड, रिच फूड नहीं खाना है, ब्लंट फूड खाना है, मसाला कम खाना है, बाहर का खाना नहीं खाना है, जंक फूड नहीं खाना है। ये सारी चीज़ आपको मेंटेन रखना है। तो अगर आपको अल्सर है, gastric ulcer, gastritis हो चुका है, एक्यूट हो या फिर क्रॉनिक हो, एक्यूट है तो ऑब्वियसली ये फॉलो करने पर ठीक हो जाएगा, और क्रॉनिक हो चुका है तो उसका कारण स्पेसिफिकली देखना पड़ता है कि क्यों बार बार helicobacter pylori infection हो रहा है, क्यों बार बार वो चीज़ आ रहा है, या फिर ये भी देखना पड़ता है कि वो helicobacter pylori ही रीज़न है या फिर कोई दूसरा रीज़न। तो उसके लिए बहुत सारे अलग टेस्ट आपको करना पड़ सकता है, मगर after that you need to have a proper lifestyle modification. खाना ठीक से मॉडिफाई करके आपको खाना है, आपको ब्लंट फूड खाना है, लेस स्पाइसी खाना है, लेस जंक खाना है। ये चीज़ अगर आप मेंटेन करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको जो है अल्सर नहीं होगा फ्यूचर में भी। तो हेल्दी लाइफस्टाइल, बैलेंस लाइफस्टाइल, बाहर का खाना खाओ ठीक है, मगर हर रोज़ नहीं। तो ये बैलेंस्ड लाइफस्टाइल आपको मेंटेन करना है ताकि ऐसे बीमारी से आप बच के रह सको। So that is all about Helicobacter pylori disease, Helicobacter pylori infection, Helicobacter pylori symptoms, Helicobacter pylori diagnosis और helicobacter pylori treatment. तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे वीडियो आपको फ्यूचर में मिल सके। That's it for today, I will see you in the next video. Thank you, bye.